हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल jacpur पे। आज के इस वीडियोज़ में हम बात कर रहे हैं Class 11 के history के बारे में, है ना। तो Class 11 का ये history होगा और इसका मैं, आ, एग्ज़ाम के जो पर्पज़ से जो बन रहा है टारगेट लेकर के, उसका ये पार्ट वन होगा, ठीक है। इसके बाद हम पार्ट टू, पार्ट थ्री तभी लाएंगे जब आप लोग इस वीडियोस को प्यार देंगे, यानी इसको लाइक करेंगे और इसके हंड्रेड लाइक्स का टारगेट है, इसको आप पूरा देंगे, ठीक है। तभी आपको, आप लोगों के लिए जो है पार्ट टू बनेगा। और आज के इस वीडियो इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस वीडियोस में हम आपको सभी सवाल याद कराने का कोशिश करेंगे। बहुत ऐसे सवाल होंगे जिसको हम ट्रिक से याद करेंगे और तुरंत याद हो जाएगा, ठीक है। तो ज़्यादा टेंशन नहीं लेना। अगर आपको याद नहीं होता है, बहुत परेशानी है आपको याद करने में, आप भूल जाते हैं, तो आज के इस वीडियोस के बाद नहीं भूलेंगे क्योंकि बहुत सारे सवालों को हम ट्रिक से रिलेट करके याद करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, अ, हमारा पहला सवाल आप देख पा रहे हैं, जर्मनी के नगर हाइडलबर्ग में पाए गए जीवाश्मों को क्या कहा जाता है। देखिए यहाँ पर एक चीज़ देखिएगा, ये जो स्पेलिंग लिखा गया है यहाँ पे ध्यान से आप देख पा रहे हैं, तो अगर आप इतना मिटा दीजिएगा तो यहाँ पर जो है हाइड हो गया है ना, तो हाइड हो गया। तो इसका सही जवाब है आपका ऑप्शन नंबर है होमो हाइडर वर्गेसिस। तो यहाँ पर भी हाइड है और यहाँ पर भी देखिए हाइड लगा है, ठीक है। तो इस प्रकार से आप जो है आंसर को वहाँ फाइंड कर पाइएगा। बाकी किस कोई भी ऑप्शन में इस तरह का ऑप्शन आपको नहीं दिखेगा जहाँ पर हाइड लगा हुआ होगा। तो एक ही एक आंसर है होमो हाइडर वर्गेसिस। तो यहाँ पर भी हाइड है, यहाँ पर भी हाइड है, ठीक है। इससे आप क्या कीजिएगा, अपना आंसर को अलग कर सकते हैं, ठीक है। अगला सवाल है हमारा क्वेश्चन नंबर टू, होमो नियंडर, अ, थैलेसिस के जीवाश्म कहाँ पाए गए हैं। तो यहाँ पर आप देखिए, इसमें भी आपको नी अंडर जो है ये आप वाला, ये वाला पार्ट देख पा रहे हैं। तो इस नी अंडर से जो है आपको यहाँ पे मिल जाएगा ऑप्शन नंबर बी नियंडर घाटी में, ठीक है। तो यानी इसके नाम में ही आंसर छिपा हुआ है, आप लोग बिल्कुल एकदम आराम से जो है आप वहाँ पर आंसर को हटा सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा अग्नि की जानकारी मानव को आज से कितने लाख वर्ष पूर्व हो गई थी। तो अग्नि की जो जानकारी है मानव को आज से लगभग चौदह लाख वर्ष पूर्व हो गई थी, ठीक है, याद रखिएगा। आधुनिक मानव के उद्भव से संबंधित प्रतिस्थापन मॉडल के अनुसार कौन सा मत जो है वो सही है, है ना, कौन सा मत जो है वो सही है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, मनुष्य का उद्भव एक ही स्थान अफ्रीका में हुआ था, ये उद्भव जो है बिल्कुल सही है। नेक्स्ट है हमारा आल्टमीरा गुफा चित्र किस देश में मिला है। तो आल्टमीरा गुफा चित्र जो है वो आपका स्पेन में मिला है। अब आपको याद रखना है आल्टामीरा, है ना, आल्टामीरा, इसमें जो है आपको मीरा वर्ड इस्तेमाल किया गया है। और मीरा जो है वो किसका नाम है, एक लड़की का नाम है, याद रखना है आपको। आपको इमेजिन करना है कि मीरा एक लड़की का नाम है, उसका एक फ़ोटो आपको माइंड में लाना है कि उस लड़की मीरा को स्पेन घूमना बहुत पसंद है। कहाँ घूमना पसंद है? स्पेन घूमना बहुत पसंद है। अब आप इसका आंसर बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा। जब भी आपसे पूछा जाएगा आल्टामीरा गुफा चित्र किस देश में है, तो आल्टामीरा चित्र जो है वो आपका स्पेन में है, ठीक है। तो इमेज में आप जो हम जो आपको जो इमेज दे रहे हैं ना, वो इमेज क्या है, मीरा नाम की एक लड़की है जिसको चित्र देखना बहुत पसंद पसंद है। अब वो कहाँ जाना चाहती है चित्र देखने के लिए? स्पेन जाना चाहती है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा, मेसोपोटामिया की देवी इनाना का संबंध किससे था? ठीक है, तो मेसोपोटामिया की जो देवी थी उसका संबंध प्रेम और युद्ध के साथ था। किससे था? प्रेम और युद्ध के साथ था। इसको याद कैसे रखेंगे आप? यहाँ पे देखिए, मेसोपोटामिया की देवी, देवी का मतलब होता है स्त्री, देवी का मतलब स्त्री। अब कोई पुरुष को तो कोई इंसान देवी कहेगा नहीं, और स्त्री है, और स्त्री से जो है हम लोग क्या करते हैं, पहले प्रेम करते हैं, प्रेम करने के बाद उसके बाद क्या होता है, विवाह होता है, और विवाह होने के बाद क्या होता है, युद्ध हो जाता है। क्या हो जाता है? युद्ध हो जाता है, यानी फिर अनबन होता रहता है। तो इस प्रकार से आप याद रखिएगा, मेसोपोटामिया की देवी इनाना का संबंध किससे हो गया? प्रेम और युद्ध से, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा, मेसोपोटामिया के उदर देवता कौन थे? तो मेसोपोटामिया के जो उदर देवता थे वो थे चंद्र। कौन थे? चंद्र थे। मेसोपोटामिया के उदर देवता कौन थे? चंद्र थे। इसको याद कैसे रखेंगे? आपको इमेजिन करना है कि आपके दोस्त जो है, आपके जो मित्र हैं, आपको क्या बोल रहे हैं, उधर देखो, उधर देखो, उधर देखो चांद निकल आया, उधर देखो चांद निकल आया, है ना। तो देखिए चांद ही एक ऐसा चीज़ है, यहाँ पे ऑप्शन आप देख पा रहे हैं, सूर्य, जल, चंद्र, पवन। तो चांद एक ऐसा ऑप्शन है जिसके लिए ये वर्ड इस्तेमाल होता है, उधर देखो उधर चांद है, है ना। तो चांद जब इंसान जब पहला दिन चांद होता है वो इतना पतला होता है वो जल्दी दिखाई देता नहीं है, और इसलिए जो है वो लोगों, आपके मित्र जो है आपको क्या बोल रहा है, उधर देखो, क्या देखो, उधर देखो चांद निकल आया, है ना, उधर देखो चांद निकल आया। अच्छा, सूर्य इतना बड़ा है, इतनी तेज रोशनी है, आज तक कभी सुने हैं कि कोई कहा है कि उधर देखो सूरज निकल आया? नहीं बोलता है, ठीक है। जल, जल एक ऐसा चीज़ है कि वो सबको दिखाई देगा, उसको दिखाने का ज़रूरत नहीं है, हवा को भी दिखाने का ज़रूरत नहीं है, ठीक है। लेकिन चंद्र को इंसान अधिकतर देखिएगा, यानी कि 99% जो है उसको जो है दिखाया जाता है, वो देखो चांद निकल आया, उधर देखो चांद उधर दिख रहा है, है ना। तो इस तरह से होता रहता है। तो उधर से आपको उधर याद रखना है, आपको आंसर याद आ जाएगा। असुर बनीपाल कहाँ का शासक था? असुर बनीपाल जो है वो कहाँ का शासक था? इसका सही जवाब है असीसरिया। कहाँ का शासक था? असीसरिया, ठीक है। तो इसको याद करना भी बिल्कुल आसान है, आपको रटना नहीं है, आप ऑप्शन से बिल्कुल छांट सकते हैं। यहाँ पे देखिए पहला वर्ड है आपका असुर, क्या है? असुर है, ठीक है। तो असुर में अ स, अ स, अ स, ठीक है, अ स, अ स दोनों में मैच कर रहा है, तो इसका हो जाएगा असीसरिया। यानी इस तरह से अगर आप अपने दिमाग में बैठा लेते हैं तो आप ऑप्शन देखते के साथ आंसर को अलग कर पाएंगे। अगला सवाल है हमारा, किस रोमन शासक के शासनकाल में दासों ने जबरदस्त विद्रोह किया था? तो किस रोमन शासक, किस रोमन शासक के शासनकाल में, किस रोमन शासक के शासनकाल में दासों ने जबरदस्त विद्रोह कर दिया था? तो कौन सा था वो बताइए? तो वो था नीरो। कौन था? नीरो।
ठीक है, तो किस रोमन शासक के शासनकाल में दासों ने, दास क्या होता था, दास जो का मतलब हो गया गुलाम, दास का मतलब क्या हो गया गुलाम, तो जबरदस्त विद्रोह किया था। कि क्या गुलामों ने कोई सोचा है क्या गुलाम, गुलामों कभी जो विद्रोह कर पाएगा? नहीं कर पाएगा। लेकिन अगर कर दिया, अगर दासों ने अगर विद्रोह कर दिया तो वो क्या हो जाएगा, हीरो बन जाएगा। क्या हो जाएगा, हीरो बन जाएगा। अभी तक क्या था, वो गुलाम था, अभी तक क्या था, वो गुलाम था, लेकिन वो जब से उन्होंने विद्रोह कर दिया तो वो क्या हो गया, हीरो बन गया। और हीरो से आपको नीरो याद रखना है, ठीक है, याद रहेगा। अगला सवाल है हमारा, निम्न में से किस शासक का संबंध पवित्र रोमन साम्राज्य से था? तो निम्न में से किस शासक का संबंध पवित्र रोमन साम्राज्य से था? तो इसका सही जवाब है शार्लमेन। क्या होगा, शार्लमेन। याद रखेंगे, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो निम्न में से किस शासक का संबंध पवित्र रोमन साम्राज्य से था? तो शार्लमेन। अगला सवाल हमारा, इस्लामिक कॉलेज अल अजहर कहाँ स्थित है? इस्लामिक कॉलेज अल अजहर कहाँ स्थित है? इसका सही जवाब हो जाएगा काहिरा में। इस्लामिक कॉलेज अल अजहर कहाँ स्थित है? तो काहिरा में। इसको याद कैसे रखेंगे, देखिए अल अजहर, हर है ना, इस्लामिक कॉलेज का नाम देखिए अल अजहर, अल अजहर, अल अजहर। और इस अजहर में ध्यान से देखिएगा, इस अजहर में अगर हम अ को हटा दें तो क्या बन जाएगा, जहर बन जाएगा। और हीरा जो है, काहिरा से का हटा दीजिए, हीरा जो है क्या होता है, जहर होता है। हीरा क्या होता है, जहर होता है। तो ये रही आपका ट्रिक याद करने का। अगर आपसे दिमाग से हट जाए कि अल अजहर कहाँ है तो अजहर से जहर याद आ जाएगा। और जहर जो है, और यहाँ पे आप ऑप्शन में ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पे हीरा आपको दिखाई देगा। तो हीरा जो है वो क्या होता है, जहर होता है, है ना। तो इसका आंसर आप काहिरा याद रखिएगा। पहले खलीफा कौन थे? पहले खलीफा कौन थे? तो पहले जो खलीफा थे हमारे वो थे अबू बकर। कौन थे? अबू बकर। अब इसको याद कैसे रखेंगे आप देखिए, देखिए अब यहाँ पर जो है आपको यहाँ पे खलीफा, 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 खलीफा से खली खली याद रखिए आप। खली खली को आप लोग जानते ही हैं, वो जो है, जो रेसलर है, जो फाइटिंग करता है, है ना, तो वो है हमारा खली जो लंबा चौड़ा है। तो आप लोग कभी ना कभी उसका नाम सुने होंगे या देखे होंगे। तो वो खली है, वो बॉडी बिल्डर भी है, ठीक है, ताकतवर भी है। तो हम लोग क्या करेंगे, अबे बकर बकर मत कर, खलीफा, खलीफा से खली, खल्ली, खल्ली आ जाएगा या खल्ली को बुला दूंगा, इस तरह से याद रखिएगा। इमेजिन कीजिए कि जो खल्ली है आपका फ्रेंड है, ठीक है। तो सबसे पहले खलीफा कौन हो गए, अबू बकर, है ना। चलिए तो आज के इस वीडियोज़ में हमने बारह सवाल को इंक्लूड किया और उम्मीद करते हैं कि आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि आपके लाइक के कारण ही हम वीडियोस बनाते हैं। अगर आप लाइक नहीं करेंगे तो आपको इस तरह से वीडियोस नहीं मिल पाएगा। तो वीडियोस को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पे यदि पहली बार आएँ तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, घंटी के बेल आइकन को दबा दीजिएगा अगली वीडियो के नोटिफिकेशन को पाने के लिए। साथ ही साथ वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक दे दिया गया है, आप लोग उसको ज़रूर ज्वाइन कीजिए, ठीक है ना। और हमारा खुद के चैनल का एक व्हाट्सअप फाइंस ग्रुप चलता है, आप लोग उसको भी ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। चलिए मिलेंगे अपने अगले पार्ट में। Thank you.